वल्लभनगर तहसील के मेनार गांव स्थित चारभुजा मंदिर के जीर्णोद्धार के तहत बुधवार को परिसर में गजराज प्रतिमाओं की स्थापना की गई। इस दौरान भारी भरकम क्रेन का उपयोग तक करना पड़ा। इस वीडियो में आप जो मंदिर देख रहे हैं वह करीब 500 साल पुराना है, जिसका विगत 3 साल से जीर्णोद्धार जारी है। इस मंदिर के बाहर गुंबद से लेकर नींव तक सभी नक्काशी को तराशा गया है। मंदिर के अंदरूनी भाग सहित वहां गर्भगृह का रेनोवेशन किया गया। इसके अलावा पूरे मंदिर परिसर में सफेद मार्बल का उपयोग किया गया है। इससे मंदिर की आभा देखते ही बन रही है। जीर्णोद्धार के तहत पूरे मंदिर परिसर का कायाकल्प होने के बाद बुधवार को इसके प्रवेश द्वार के बाहर मार्बल से बनी दो भारी भरकम गजराज प्रतिमाओं की स्थापना की गई, जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं। इस दौरान कौतूहल वश बच्चे भी प्रतिमाओं को देखकर रोमांचित दिखे। प्रवेश द्वार पर गजराज स्थापना से पूर्व मंदिर के सामने ही बने ओंकारेश्वर चबूतरे पर ग्रामीणों ने विधिवत पूजा अर्चना की। पूजा के बाद सभी अनुष्ठान पंडित मांगेलाल आमेटा ने संपन्न करवाए। इस दौरान पूर्व सरपंच ओकाराल भलावत, अंबालाल रुपावत समेत एडवोकेट हुक्मीचंद सांगावत ने मेनारिया ब्राह्मण समाज की ओर से पूजा की। इस दौरान समाज के कई पंच मोतबीर मौजूद रहे। पूजा के बाद ग्रामीणों ने गजराज प्रतिमाओं का अभिषेक किया और माला आदि पहनाकर उनकी पूजा की और प्रवेश द्वार पर स्थापित किया। आपको बता दें कि गजराज की प्रतिमाएं काफी भारी होने से क्रेन की सहायता से उन्हें प्रवेश द्वार तक ले जाया गया। आपको बता दें कि इस मंदिर के निर्माण से अब तक इसकी सारी व्यवस्थाएं गांव में बसने वाले मेनारिया ब्राह्मण समाज के मोतबीर पंचों की देखरेख में की जाती रही है। वहीं हाल ही में हुए जीर्णोद्धार पर हुए लाखों रुपयों का खर्च भी ग्रामीणों व श्रद्धालुओं ने ही वहन किया, जिसमें समाज के युवाओं और विदेशों में रोजगाररत लोगों ने दिल खोलकर आर्थिक सहयोग दिया है।